हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब सही होंगे। अगर आप मेरे नए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज मैं आपको ये ट्री बनाना सिखा रही हूँ बिल्कुल आसान से तरीके से, बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से आप इस ट्री को बना सकते हैं। तो चलिए इस ट्री को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक ड्राइंग शीट लेनी है, उस पर एक क्लाउड बनाना है। जिस तरीके से मैं पेन से एक बना रही हूँ, आप किसी भी चीज़ से इसको बना सकते हैं और आपको इसे कट कर लेना है इसी शेप में। कट करने के बाद आपको ग्रीन कलर का पेंट लेना है और नीचे के पार्ट पर इसे पेंट कर देना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। आप इसे अच्छे से पेंट कर ले कर लीजिए। फिर आपको इसके ऊपर ग्रास का इफ़ेक्ट देना है। इसी ब्रश की हेल्प से आप ग्रास का इफ़ेक्ट दे सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको ग्रास बनानी है जैसे मैं बना रही हूँ। अब आपको ब्राउन कलर का पेंट लेना है और एक पेड़ बनाना है, एक ट्री बनाना है जैसे मैं बना रही हूँ। इसकी पतली पतली सी शाखाएँ निकालनी है आपको पतले ब्रश की हेल्प से। आप कितनी भी निकाल सकते हो अपने अकॉर्डिंग। इसके लिए आपको ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे भी आप इसको निकाल सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए और आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। कुछ इस तरीके से आपको इसमें से थोड़ी बहुत रूट्स निकालनी है। इसको दो मिनट सुखाने के बाद अब आपको आगे की प्रोसेसिंग स्टार्ट करनी है। उसके लिए आपको कुछ पिस्ता की छिलक चाहिए, ये आपके 24 से 25 लग जाएंगे। आपको कोई भी चार या पांच कलर लेकर थोड़े थोड़े ये अच्छे से पेंट करने हैं। चार से पाँच मिनट आप एक कलर के पेंट कर सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर blue, red, white and yellow colour लिया है इन पिस्ता के छिलकों को कलर करने के लिए। अब जो आपने पेड़ बनाया था उस पेड़ पर फेविकोल की हेल्प से इन पिस्ते के छिलकों को आपको चिपकाना है कुछ इस तरीके से जैसे मैं चिपका रही हूँ। आपको जितनी भी रूट्स दिख रही है उस सब रूट्स पर आपको इन पिस्तों के छिलकों को चिपकाना है। इस तरह से आपको सारी रूट्स पर इसे अच्छे से चिपका लेना है।
कुछ इस तरीके से तैयार हो जाएगा। अब आपको बर्ड्स बनाने हैं, उसके लिए आपको ब्लैक पेंट की हेल्प से आँख और उसकी चोंच और नीचे दो पैर बनाने हैं। आप इसे किसी भी ब्रश से बना सकते हैं। अगर आपको ब्रश से बनाने में डिफ़िकल्टी होती है तो आप इसके लिए टूथपिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टूथपिक पिक की हेल्प से भी ये आसानी से बन जाएंगे। अब आपको इसके नीचे दो दो पैर बनाने हैं इसी पेंट की हेल्प से। अब आपको इसको और डेकोरेट करने के लिए ईयरबड की हेल्प से रेड कलर का इसके अंदर फूलों का इफेक्ट देना है ताकि ये और भी ज़्यादा अच्छा लगे। तो देखा आपने, हमने बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से और कितनी आसानी से इसे तैयार कर लिया है। ये बनने के बाद बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है।